नमस्कार, देश दुनिया की खबरों के इस नए एपिसोड पर आप सभी का स्वागत है। आज भारत से जुड़ी हुई कई इंपॉर्टेंट अंतर्राष्ट्रीय खबरें सामने निकल के आ रही हैं, जो जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी हैं। तो आज के इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। जांच के कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स की बात की जाए तो पहली खबर भारत और बांग्लादेश से सामने निकल के आ रही है। असल में अब भारत की तरफ से बांग्लादेश को करीब 200 एकड़ ज़मीन वापस की जा रही है। ये ज़मीन का डिस्प्यूट एक लंबे समय से चला रहा है, लेकिन अब फाइनली भारत इसका समाधान निकालने पर विचार कर चुका है। दूसरी इंपॉर्टेंट अपडेट भी भारत और बांग्लादेश से सामने निकल के आ रही है, जहां पर टेक्सटाइल इंडस्ट्री के बाद बांग्लादेश की फार्मा मेडिकल टूरिज्म इंडस्ट्री भी बहुत बुरी तरीके से लड़खड़ानी शुरू हो चुकी है और इसका इम्पैक्ट या फिर कहें इसके फायदे आपको भारत में नजर आ सकते हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट अपडेट भारत और फ्रांस से सामने निकल के आ रही है, जहां पर फ्रांस की कंपनी डसॉल्ट अब भारत के एक और राज्य में अपने एरोस्पेस एंड डिफेंस इंडस्ट्री को आगे बढ़ाने के लिए नए प्लांट सेटअप करने पर विचार कर चुकी है। और चौथी इंपॉर्टेंट अपडेट भारत, तुर्कमेनिस्तान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से सामने निकल के आ रही है, जहां पर इन चारों ही देशों के बीच बनने वाले तापी गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट को लेकर के अब कुछ नए अपडेट सामने आए हैं। आइए आज के इस वीडियो में सारी रिपोर्ट डिटेल्स में आपको बताते हैं। यदि आपको हमारे इस चैनल के वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ऐसा ही यूजफुल और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे दूसरे चैनल LiveIndiaHindi को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहले बांग्लादेश से आ रही इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो बीजीबी, जिन्हें हम बॉर्डर गार्ड बांग्लादेश के नाम से जानते हैं, वहीं भारत की सीमा सुरक्षा बल जिसे हम बीएसएफ के नाम से जानते हैं, दोनों ही पक्षों के बीच में बैठ करके एक बड़ा फैसला लिया गया है और इस फैसले में तय किया गया कि करीब 200 एकड़ भूमि बांग्लादेश को वापस लौटाई जाएगी। असल में जो नदी के कटाव के कारण भारत में चली गई थी और बीजीबी के कुछ सीनियर अधिकारियों के साथ बीएसएफ की बातचीत होती है, सभी चीज़ों को चेक किया जाता है, सभी रिपोर्ट्स को क्रॉस चेक होता है, जियोग्राफी कुछ इंपॉर्टेंट सर्वेस किए जाते हैं, तब जाकर के डिसाइड हुआ है कि ये जमीन बांग्लादेश को वापस लौटाई जाएगी। और ज़्यादा डिटेल्स की बात की जाए तो दौलतपुर उपजिला में रामकृष्णपुर और चालीपारा क्षेत्र में ये कुछ विवादित जगह थी जिन्हें अब फाइनली इन्हें सौंपा जा रहा है। और इसके पीछे हुए कारण की बात की जाए तो ये नदी का कटाव पद्मा नदी के मार्ग परिवर्तन की वजह से और कुछ प्राकृतिक आपदाओं की वजह से कुछ हिस्सा कट करके भारत की तरफ आया, जिसे अब फाइनली इन्हें वापस किया जा रहा है। और अंतर्राष्ट्रीय मानकों के हिसाब से भी देखा जाए तो करीब तीन किलोमीटर का क्षेत्र है जो इस कटाव में शामिल हो गया था। फिलहाल जमीन से जुड़े इस मुद्दे को लेकर के इसी साल बातचीत शुरू की जाती है और इस पूरे मामले को दोनों ही देशों की बटालियन सैंतालीस बी ने मिलकर के इसका समाधान निकाला है। और यदि आपको लगता है कि इस प्रोजेक्ट की शुरुआत अभी की गई है तो ऐसा नहीं है। करीब 10 फरवरी 2024 को इन सभी चीज़ों की जांच पड़ताल की जाती है और तब पता चलता है कि करीब करीब 200 एकड़ जमीन बांग्लादेश की भूमि में शामिल हो गई है और वहीं करीब करीब 40 एकड़ भारतीय भूमि बांग्लादेश में चली गई है। तो इन्हीं सब चीज़ों को कैलकुलेट करने के बाद अब ये फैसला किया गया है। आपके इस फैसले पर क्या राय है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो बांग्लादेश की फार्मा इंडस्ट्री, मेडिकल इंडस्ट्री और टूरिज्म इंडस्ट्री को अब एक और बड़ा धक्का लगा है। असल में जो पॉलिटिकल क्राइसिस आज बांग्लादेश के अंदर हैं ये हम सबके सामने हैं, लेकिन लगातार हर एक इंडस्ट्री जो कि बांग्लादेश में इनकी अर्थव्यवस्था को संभाल करके चल रही थी, अब वो लगातार ढहढाने लगी है। यदि आपको याद हो तो पिछले ही वीडियो में हमने आपको बताया था कि बांग्लादेश जिस इंडस्ट्री में किंग था यानी कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री, उसी ने बांग्लादेश को बहुत ज़्यादा नुकसान करना शुरू कर दिया है। बांग्लादेश में करीब 1200 ऐसी फैक्ट्रीज और कंपनीज हैं जो पूरी तरीके से बंद की जा चुकी हैं और ये सभी सिर्फ टेक्सटाइल इंडस्ट्री में ही प्रोडक्शन, असेंबलिंग और मैन्युफैक्चरिंग पर काम किया करती थी और अब ये सब भारत के अंदर आने का विचार कर चुकी हैं। लगातार ऑफिशियल से बातचीत की जा रही है ताकि ये भारत के अंदर अपने नया प्लांट सेटअप करें और इस पूरे प्रोजेक्ट के अंदर करीब दस हज़ार करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट भारत के अंदर आने वाली है। लेकिन इसी बीच खबर सामने निकल के आई कि बांग्लादेश की वो इंडस्ट्री जो फार्मास्यूटिकल्स एक्सपोर्ट करती थी, यानी कि दवाइयों को मैन्युफैक्चर करना, उनके एपीआईज को इंपोर्ट करना, भारत से इंपोर्ट करना, साथ ही साथ चीन से इंपोर्ट करा करके उनकी एक कंप्लीट मेडिसिन बना करके अलग-अलग देशों के अंदर जो एक्सपोर्ट किए जा रही थी वो पूरी तरीके से बर्बाद होने के कगार पर पहुंच चुकी है। मेडिकल के बाद बांग्लादेश की टूरिज्म इंडस्ट्री भी लगातार घाटे में जाना शुरू कर चुकी है, लेकिन इसी बीच भारत के लिए भी चिंता का विषय है। असल में multiple Indian pharma companies Bangladesh के अंदर अपने बिजनेस ऑपरेट कर रही थी और वो लगभग पूरी तरीके से बंद हो चुकी हैं। भारत की तरफ से जो एपीआईज वहां जाते थे वो भेजे नहीं जा पा रहे क्योंकि पेमेंट नहीं आ पा रही और वो कंपनीज अपने एक्सपोर्ट्स नहीं कर पा रही क्योंकि बांग्लादेश के अंदर सिचुएशन कंट्रोल में नहीं है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज मिनिस्ट्री के pharmaceutical export promotion council of India ने इस बात का खुलासा किया है। उन्होंने कहा कि वो सभी भारतीय कंपनी जो बांग्लादेश के अंदर फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर अलग-अलग बिजनेस ऑपरेट करती हैं, उन्हें अब कई दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है क्योंकि बांग्लादेश के अंदर भी अलग-अलग देशों से लोग इलाज के लिए आया करते थे और अब ना ही टूरिस्ट आ रहे हैं, ना ही हेल्थ फैसिलिटीज अच्छी हो पा रही हैं और वो फार्मा कंपनीज लगातार नुकसान झेल रही हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो ये भारत और फ्रांस से सामने निकल के आ रही है। भारत और फ्रांस के बीच में किस तरीके से आज इंपॉर्टेंट डिफेंस पार्टनरशिप है ये हम सबके सामने है, लेकिन अब फ्रांस भारत के अंदर और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट बढ़ा रहा है ताकि भारत की जो ग्रोइंग इकोनॉमी है, भारत की जो growing defence and aerospace industry है, इसमें कंट्रीब्यूशन करते हुए अच्छे प्रॉफिट्स गेन किए जाएं और इसी चीज़ का हिस्सा फ्रांस किसी भी कीमत पर बनना चाहता है। रिसेंटली हुई मेजर डेवलपमेंट्स ये हैं कि असम सरकार के साथ एक बातचीत की जाती है फ्रांस की कंपनी कंग्लोमरेट डसॉल्ट ग्रुप के साथ में। डसॉल्ट एविएशन ऑलरेडी एक बड़ी कंपनी है जो भारत के अंदर मेजर इन्वेस्टमेंट्स लेकर के आई है, लेकिन रिसेंटली आई इस कंपनी के प्रपोजल से पता चलता है कि ये कंपनी एरोस्पेस के साथ साथ defence and automotive electric vehicles में भी अपनी नई इन्वेस्टमेंट करके एक नए हब को तैयार करना चाहते हैं। लेकिन ये मेजर इन्वेस्टमेंट आपको असम के अंदर देखने को मिलेगी और इस प्रोजेक्ट में करीब 240 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट की जानी है। गुवाहाटी में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा सरमा ने इस बात का खुलासा किया है। उन्होंने कहा कि हम उन सभी चीज़ों को मंजूरी दे चुके हैं जिसके जरिए ये फ्रांस की कंपनी भारत में इन्वेस्टमेंट करेगी। इसमें राफेल लड़ाकू विमान, थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी और अन्य एडवांस टेक्नोलॉजीज भारत के अंदर तैयार की जाएंगी और majorly investment aerospace, defence, automotive और ईवी सेक्टर में ही की जानी है। बाकी फ्रांस के इस इन्वेस्टमेंट पर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो ये भारत, तुर्कमेनिस्तान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से सामने निकल के आ रही है। असल में आज से करीब 9 साल पहले एक प्रोजेक्ट की शुरुआत की जाती है जिसका नाम है तापी, यानी कि तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया। इस प्रोजेक्ट के तहत करीब 1814 किलोमीटर की एक गैस पाइपलाइन तुर्कमेनिस्तान से लेकर के भारत तक लाई जानी थी। इसका काफ़ी बड़ा हिस्सा अफगानिस्तान में रहेगा, उसके बाद पाकिस्तान और फिर ये भारत के अंदर आने वाली थी। लेकिन तब से ही लेकर के ये प्रोजेक्ट अटका हुआ था और अटकने के पीछे लगातार इन सभी देशों के अंदर पॉलिटिकल सिचुएशंस का बदलना, लगातार नए-नए विवादों का शुरू होना, इसी वजह से ये लटका चला रहा था। लेकिन रिसेंटली अफगानिस्तान ने इस प्रोजेक्ट पर बड़े खुलासे करते हुए इस प्रोजेक्ट की नींव रख दी है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट का काफ़ी बड़ा हिस्सा अफगानिस्तान में ही रहने वाला है। तुर्कमेनिस्तान ऑलरेडी इस प्रोजेक्ट की शुरुआत कर चुका है। अफगानिस्तान के अप्रूवल के बाद बस पाकिस्तान से मंजूरी मिलनी बाकी थी। लेकिन इसी बीच खबर सामने निकल के आ रही है कि भारत इस प्रोजेक्ट में अब ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा। वैसे तो ये प्रोजेक्ट भारत के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे हम एक साल में करीब 33 बिलियन क्यूबिक मीटर आसानी से भारत ला सकते हैं और ये भारत की ज़रूरत का करीब 40 से 45 फीसदी हिस्सा अकेले पूरा कर सकती है। लेकिन इसके बावजूद भी भारत यहाँ पर इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा और इसके पीछे कारण है पाकिस्तान और पाकिस्तान के बीच पल रहे अलग-अलग ऐसे ग्रुप्स जो भविष्य में भारत के लिए खतरा बन सकते हैं। असल में इस पाइपलाइन के भारत आने के बाद भारत में भी काफ़ी बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप करना होगा, जिसके लिए भारत बिलियंस ऑफ डॉलर के इन्वेस्टमेंट करेगा। लेकिन फ्यूचर में पाकिस्तान के अंदर क्या हो सकता है इसका कोई भी अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता और ऐसे में भारत का ये प्रोजेक्ट खतरे में पड़ सकता है। बाकी आपके हिसाब से भारत को इस प्रोजेक्ट में आगे बढ़ना चाहिए या फिर नहीं, कमेंट्स में अपनी राय जरूर बताइएगा। इस वीडियो पर आपका क्या कहना है कमेंट्स में जरूर लिखिए। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।